हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. हमारे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे नवरात्रि के पहले व्रत के बारे में। नवरात्रि का व्रत हिंदू धर्म में बेहद खास माना जाता है। नवरात्रि का व्रत इतना महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है, क्या आप जानते हैं? धार्मिक ग्रंथों के मुताबिक नवरात्रि में नौ दिनों तक माँ दुर्गा धरती पर भ्रमण करती है। ऐसे में इस दौरान व्रत रखने से माँ प्रसन्न होती हैं और सभी को मनोकामनाएं पूरी करती हैं, सभी को अपना आशीर्वाद देती हैं। इसीलिए नवरात्रि के व्रत रखने चाहिए। बढ़ते हैं नवरात्रि के पहले व्रत की ओर। नवरात्रि का पहला व्रत माता शैलपुत्री का व्रत होता है। माता शैलपुत्री को गाय का घी अत्यंत पसंद होता है और माता शैलपुत्री को गाय के शुद्ध घी से भोग लगाना चाहिए। माता शैलपुत्री को सफ़ेद रंग भी बेहद पसंद है। इससे अच्छा स्वास्थ्य और मान सम्मान भी मिलता है। गंगा जल से भरा एक कलश और कुछ सिक्के, सुपारी और अक्षत, कच्चे चावल और हल्दी पाउडर पानी में रखा जाता है। कलश में चारों ओर आम के पत्ते से रखकर नारियल को सजाया जाता है और ढक दिया जाता है एक चुनरी से। भक्त माता शैलपुत्री के पास एक तेल का दीपक, अगरबत्ती, फूल, फल और मिठाई रखते हैं। ऐसा करने से माता शैलपुत्री खुश होती हैं और प्रसन्न होकर आशीर्वाद देती हैं। माता शैलपुत्री पर्वतराज हिमालय के घर में यह पुत्री रूप में जन्मी थी, इसीलिए इन्हें शैलपुत्री का नाम दिया गया है। इस रूप में दाहिने हाथ में त्रिशूल और बाएं हाथ में कमल पुष्प है। माँ के इस स्वरूप को सौभाग्य और शक्ति का प्रतीक माना जाता है। जब कन्या रूप में जन्म लिया था, इसी कारण इन्हें नाम पुकारा गया शैलपुत्री। शाब्दिक अर्थ पर्वत की पुत्री। इन्हें सती, भवानी, पार्वती और हेमवती भी कहते हैं। दोस्तों, शैलपुत्री माता की पूजा खूब मन लगाकर और अच्छी भक्ति से करें। माता आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी करेंगी। धन्यवाद।